Hi friends, this is Bibhudatta from sahootechnoguide. आज का ये वीडियो में मैं आपके लिए लेके आया हूँ kinsound ब्रांड का five in one U S B C type hub का अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू। अगर आप ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो नीचे आपको एक सब्सक्राइब बटन मिलेगा, वहां पे क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और बाजू में आपको एक बेल आइकन मिलेगा, वहां पे क्लिक करते हैं तो हमारे चैनल का लेटेस्ट अपडेट आपको मिल जाएगा। तो फ्रेंड्स, मैं यहाँ पे आपको एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, आप वीडियो देखने के बाद कमेंट सेक्शन में मुझे सजेशन दे सकते हैं, तो आपका सजेशन मेरे लिए काफी वैल्यूएबल रहेगा मेरा वीडियो को इंप्रूव करने के लिए। सो लेट गेट स्टार्ट। तो ये एक five in one U S B C type का हब है जिसको आप आपका मैकबुक में यूज कर सकते हैं, विंडोज लैपटॉप में यूज कर सकते हैं या एंड्रॉयड फोन वगैरह में यूज कर सकते हैं। और इसमें पांच स्लॉट दिया गया है, जैसे कि दो U S B C type का स्लॉट है तो उसमें आप कोई भी U S B gadgets, pen drive वगैरह लगा सकते हैं। और सेकंड यहाँ पे एक एस डी कार्ड के लिए स्लॉट दिया गया है, उसमें एस डी कार्ड भी लगा सकते हैं। माइक्रो एस डी कार्ड का स्लॉट दिया गया है और एक एच डी एम आई पोर्ट भी दिया गया है। तो जैसे आज के टाइम में macbook air या मैकबुक प्रो आप परचेस करते हैं तो उसमें आपको कोई भी यूएसबी स्लॉट नहीं मिलता, एसडी कार्ड स्लॉट नहीं मिलता। तो ये usbchub को अगर आप वहाँ पे लगाते हैं तो आप उसमें यूएसबी पेन ड्राइव या कोई भी गैजेट्स लगा सकते हैं, एसडी कार्ड लगा सकते हैं या एचडीएमआई पोर्ट को भी कनेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं उसका अनबॉक्सिंग।
तो ये हमारा कोरियर पैक है, इसको हम ओपन कर देते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये kinsound ब्रांड का है। तो यहाँ पे five pin USB C hub लिखा गया है, two H D M I plus U S B three point zero का टू पोर्ट आपको मिलता है, S D and F D card reader है, multi function U S B C adapter. तो यहाँ पे जो एच डी एम आई पोर्ट आपको मिलता है वो four K into two K है, थर्टी हर्ट्ज का, जो कि resolution three eight four zero into two one six zero है। तो नेक्स्ट आपको यहाँ पे जो S D and F D card है, मीन्स आप यहाँ पे बड़ा वाला जो एस डी कार्ड रहता है उसको भी यूज़ कर सकते हैं और माइक्रो एस डी कार्ड भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये साइड में U S B C, H D M I, U S B three point zero, S D F D card reader लिखा गया है। तो हम इसको ओपन कर देते हैं। तो यहाँ पे आपको दो कंटेंट मिलता है, एक यूएसबी सी का हब है और दूसरा एक कैरी पाउच है जो कि कपड़ा में बना है। आप ये usbchub को जहाँ पे भी कैरी करेंगे इसके अंदर लेके जा सकते हैं। तो ये USB C type hub का बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छा है, जैसे कि ये मेटल का दिया गया है। और ये साइड आप देख सकते हैं दो यूएसबी थ्री का पोर्ट आपको मिलता है, ये एसडी कार्ड के लिए है और ये माइक्रो एसडी कार्ड के लिए है। और बैक साइड में कुछ भी नहीं है और यहाँ पे आपको एक एचडीएमआई पोर्ट मिल जाता है कोई भी कनेक्शन के लिए। और यहाँ पे ये केबल भी काफ़ी अच्छा क्वालिटी का दिया गया है। उसके साथ साथ यहाँ पे जो पिन दिया गया है यूएसबी सी का, ये गोल्ड प्लेटेड है। तो ये यूएसबी पोर्ट में आप पेन ड्राइव लगा सकते हैं, कोई भी गेम पैड, कीबोर्ड वगैरह कुछ भी यहाँ पे लगा सकते हैं। उसके साथ साथ यहाँ पे एसडी कार्ड का स्लॉट दिया गया है, जैसे कैमरा का जो एसडी कार्ड रहता है इसको भी आप यहाँ पे लगा सकते हैं। यहाँ पे माइक्रो एसडी कार्ड लगेगा और यहाँ पे एचडीएमआई पोर्ट लगेगा। तो ये usbhub को हम पहले मैकबुक प्रो में चेक करेंगे। जैसे कि मैकबुक प्रो में ओनली आपको thunderbolt3 का पोर्ट मिलता है, जो कि USB C type का पोर्ट है। तो वहाँ पे इसको कनेक्ट करेंगे, उसके साथ साथ इसका जितना भी पोर्ट है उसमें हम पेन ड्राइव, हमारा गेम पैड वगैरह कनेक्ट करेंगे और चेक करेंगे वो काम कर रहा है या नहीं। तो ये है हमारा वेट स्केल। अभी हम USB C type का जो हमारे पास usb hub है इसका वेट मेजर करते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ये 51 ग्राम का है।
तो जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं ये USB C type hub को मैकबुक प्रो में कनेक्ट कर दिया हूँ। तो यहाँ पे हम USB pen drive connect करते हैं। तो यहाँ पे सेकेंड USB pen drive, एक SD कार्ड मेरे पास है, इसको भी हम यहाँ पे कनेक्ट करते हैं। तो तीनों ड्राइव का कंटेंट यहाँ पे शो कर रहा है। तो यहाँ पे मैं ये रिसीवर को ये जगह में लगा देता हूँ। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे ये माउस का रिसीवर जो है कनेक्ट हो गया, इसका कर्सर स्क्रीन में आ गया। तो आप कोई भी वायरलेस कीबोर्ड या माउस वगैरह यहाँ पे आराम से कनेक्ट कर सकते हैं, या गेम पैड वगैरह भी कनेक्ट कर सकते हैं और उसको आराम से यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मेरे पास एक एसएसडी है, तो उसको मैं ये यूएसबी पोर्ट में कनेक्ट करता हूँ। तो यहाँ पे ये कनेक्ट हो गया। तो अभी हम इसका स्पीड टेस्ट करते हैं। जैसे मैं यहाँ पे एसएसडी को सिलेक्ट कर देता हूँ, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं राइट स्पीड जो है वो 365 तक जाता है और यहाँ पे रीड स्पीड जो है वो 413 तक जा रहा है। मीन्स ये अगर आप डायरेक्ट मैक में कनेक्ट करते हैं तो उसका स्पीड भी लगभग सेम आता है। तो अभी हम इसका HDMI port को एक टीवी में कनेक्ट करते हैं और चेक करते हैं वो कैसे काम करता है। तो टीवी का ये HDMI cable है, तो इसको यहाँ पे लगा देता हूँ। तो जैसे ही हम टीवी का HDMI mode में जाते हैं तो इसका स्क्रीन जो है उधर आ जाता है। तो यहाँ पे हमारा चैनल का एक वीडियो है, तो दोनों आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे टोटल डिले नहीं है। तो यहाँ पे आप इसका कनेक्शन देख सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे मैक में इसको कनेक्ट किया हूँ और यहाँ पे HDMI connect है और वो आराम से टीवी में चल जाता है। तो अभी हम मैकबुक को साइड कर दिए और इसको हम एक मोबाइल फ़ोन में कनेक्ट करके चेक करेंगे। जैसे कि ये मोबाइल फ़ोन में USB C type का पोर्ट है, तो यहाँ पे इसको हम कनेक्ट कर देते हैं और यहाँ पे एक पेन ड्राइव और यहाँ पे एक यूएसबी डोंगल और यहाँ पे एक एस डी कार्ड। ये तीनों को यहाँ पे कनेक्ट कर देते हैं और मोबाइल फ़ोन में चेक करते हैं ये काम कर रहा है या नहीं। तो जैसे ही हम यहाँ पे कनेक्ट कर दिए तो आप देख सकते हैं माउस का कर्सर यहाँ पे आ गया। तो अगर हम यूट्यूब यहाँ पे ओपन करते हैं तो आप देख सकते हैं माउस का कर्सर यहाँ पे आ गया, मीन्स माउस यहाँ पे आराम से काम करता है। उसके बाद हम यहाँ पे चेक करते हैं इसका ड्राइव। जैसे अभी हम यहाँ पे दो ड्राइव लगाए हैं, मीन्स एक एस डी कार्ड है और एक यूएसबी पेन ड्राइव है। तो स्टोरेज में जाते हैं तो यहाँ पे तीन ड्राइव शो कर रहा है, मीन्स एक फ़ोन का इनबिल्ट मेमोरी है और यहाँ पे दो ड्राइव दिखा रहा है, मीन्स ये भी यहाँ पे काम करता है। तो ओवरऑल देखा जाए तो यहाँ पे कोई भी मोबाइल फ़ोन में आप ये usb hub को कनेक्ट कर सकते हैं, बस मोबाइल फ़ोन में सी टाइप का पोर्ट होना ज़रूरी है। तो लगाने के बाद आप कोई भी पेन ड्राइव, एसडी कार्ड या कोई भी यूएसबी डोंगल, गेम पैड का हुआ या कीबोर्ड माउस का हुआ, इसमें कनेक्ट कर सकते हैं। तो अभी ये five in one USB C type hub का फाइनल कंक्लूजन के बारे में बात करते हैं। जैसे कि इसको हम मैकबुक प्रो में यूज़ करके देखें एंड मोबाइल फ़ोन में भी यूज़ किए तो ये काफ़ी इफेक्टिव है। जैसे कि इसमें आपको दो यूएसबी पोर्ट मिलता है, एसडी कार्ड मिलता है, माइक्रो एसडी कार्ड मिलता है, उसके साथ साथ आपको यहाँ पे एक एचडीएमआई पोर्ट भी मिल जाता है। तो अगर आप मैकबुक प्रो या macbook air ले रहे हैं तो आपके लिए ये बेस्ट है। जैसे कि मार्केट में अगर आप कोई भी USB C type का हब ढूंढ रहे हैं तो वो आपको काफ़ी ज़्यादा प्राइस में मिलता है या किसी में कनेक्टिविटी का भी इशू आता है, बट ये जो डिवाइस है इसमें आपको कनेक्टिविटी का कोई भी इशू नहीं आता, ये आराम से चल जाता है। और इसका प्राइस जो है ये आपको फोर थाउजेंड के आसपास अमेजन डॉट इन में मिलता है। तो नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हूँ, वहाँ से जाके आप चेक कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। अभी आप हमको इंस्टाग्राम एंड ट्विटर में फॉलो कर सकते हैं और हमारा फेसबुक का पेज जो है उसको भी लाइक कर सकते हैं। अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब का चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए, क्योंकि इस टाइप का वीडियो मैं रोज लेके आता हूँ। तब तक हमारा चैनल देखते रहिए sahootechnoguide. आपका दिन शुभ हो।